Hello guys welcome back so कैसे हो आप लोग? सो, मेरे लास्ट अनाउंसमेंट वाले वीडियो पे काफ़ी लोग का बहुत अच्छा रिस्पांस रहा था एंड आई होप बहुत सारे लोग को ज़रूरत है इस कोर्स की। So let's start with this course and ये उस कोर्स का सबसे पहला वीडियो है। सो, सबसे पहले laptop सीखने से पहले laptop के बारे में जानना इंपॉर्टेंट।
प्लेन लैंड कराने से पहले हमें प्लेन उड़ाने के बारे में जानना चाहिए।
नहीं नहीं इतना डिटेल में नहीं, इतना बोर करने के मूड में नहीं हूँ। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं laptop के फिजिकल overview से एंड laptop में क्या क्या पोर्ट्स होते हैं एंड क्या क्या बटन्स होते हैं। सो, ये है मेरा laptop जो कि एचपी का है, HP Pavilion 15 CS 1052 TX। But अगर कुछ लोग जानना चाहते हैं इसका प्राइस तो ये अप्रॉक्सीमेटली 80,000 का है, पर ये मॉडल अब बंद हो चुका है, अब ये मॉडल नहीं आता है। सो, ज़्यादा बेसिक्स में जाकर मैं बोर नहीं करूंगा बिकॉज वो सबको आता है। सो, सबसे पहले स्टार्ट करते हैं पोर्ट से। सो गाइज laptop में बहुत तरह का पोर्ट आपको मिल सकता है। सो, उसमें से सबसे पहला है आपका पावर केबल का पोर्ट। तो आपका पावर केबल जो होता है वो अलग अलग कंपनी का अलग अलग पोर्ट हो सकता है, अलग अलग वॉट का हो सकता है। सो दैट्स वाई कभी भी दूसरे के पावर केबल को कनेक्ट करने की कोशिश ना करो। अगर आइडिया नहीं है कि पावर रेटिंग सेम है या नहीं, या फिर आपका पिन सेम है या नहीं, तब डेफिनेटली कनेक्ट नहीं करना चाहिए। सो पावर केबल के बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट पोर्ट जो कि है यूएसबी टाइप ए। सो इस तरह के पोर्ट को टाइप ए कहा जाता है। सो, इसमें आप नॉर्मली अपना pen drive, hard drive, mouse, keyboard इस तरह की चीज़ों को अटैच करते हो। फिर नेक्स्ट आता है यूएसबी टाइप सी। सो ये सेम यूएसबी टाइप सी है जो कि आपके मोबाइल का चार्जर भी होता है। सो टाइप सी जो है वो laptop टू laptop वैरी कर सकता है, किसी laptop में आपको टाइप सी मिलेगा, किसी laptop में नहीं भी मिल सकता है। सो इसके बाद आता है micro SD card slot. So इस पोर्ट में आप अपने मेमोरी कार्ड को लगा सकते हो इस तरह के अडेप्टर में। सो कभी भी मेमोरी कार्ड बाई करोगे तो ये अडेप्टर उसके साथ में ही आता है। सो नेक्स्ट पोर्ट है ईथरनेट पोर्ट। सो इस पोर्ट से आप इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हो laptop में। सो, आपके घर पे अगर वाईफाई है एंड अगर वाईफाई के थ्रू आप वायर से अपने laptop या कंप्यूटर को चलाना चाहते हो, सो इस ईथरनेट पोर्ट को आप लाकर कनेक्ट कर सकते हो, इससे आपका नेट काम करता है। सो नेक्स्ट आता है ऑप्टिकल डिस्क ड्राइव या जिसे हम सीडी ड्राइव भी कहते हैं। लोअर वेरिएंट में अभी भी सीडी ड्राइव आता है, बट हायर वेरिएंट में मोस्ट ऑफ द केसेस में सीडी ड्राइव नहीं आता है। इसके बाद आता है HDMI port. So HDMI port use होता है आपका वीडियो केबल्स को कनेक्ट करने के लिए, जैसे कि आपका एक्सटर्नल मॉनिटर हो गया या फिर प्रोजेक्टर हो गया। सो इस तरह के चीज को कनेक्ट करने के लिए हम लोग मोस्टली HDMI port use करते हैं। और सिमिलरली HDMI पोर्ट की तरह ही एक VGA पोर्ट भी होता है जो कि आपको पुराने लैपटॉप्स में देखने को मिलेगा या पुराने कंप्यूटर का वायर में आपको देखने को मिलेगा। तो इसके लिए कन्वर्टर भी आता है जिसके थ्रू आप VGA से HDMI में कन्वर्ट करके लगा सकते हो। सो नेक्स्ट है हेडफोन जैक। तो हेडफोन जैक से आप अपने स्पीकर को कनेक्ट कर सकते हो, हेडफोन्स को कनेक्ट कर सकते हो, ईयरफोन्स को कनेक्ट कर सकते हो। सो इसका भी दो तरह का वेरिएंट आ सकता है, या तो आपको सिंगल प्लग मिलेगा जिसमें कि आप अपना 3.5 mm का जैक जो कि आप मोबाइल में ईयरफोन यूज करते हो उस तरह के जैक को कनेक्ट कर सकते हो, या दूसरा आपको ड्यूअल पोर्ट भी मिल सकता है।
और इसमें एक पोर्ट जो होता है वो हेडफोन्स के लिए होता है और दूसरा होता है माइक के लिए होता है। और laptop ऑन करने से पहले मैं एक एडवाइस देना चाहता हूँ कि laptop हमेशा बीच में पकड़कर खोला करो। अगर साइड में पकड़कर ओपन करोगे तो मे बी आपका हिंज में प्रॉब्लम आ सकता है। सो हमेशा कोशिश करो कि laptop को बीच से ओपन किया करो। सो लिड ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर में एक पावर बटन मिलेगा। सो पावर बटन मोस्टली आपको इस एरिया में देखने को मिलता है। वो लेफ्ट साइड भी हो सकता है और राइट साइड भी हो सकता है। और पावर बटन के साथ में भी आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाए, बट कभी-कभी आपको पावर बटन laptop के लेफ्ट साइड में या राइट साइड में आपको देखने को मिलेगा, बट वो उस केस में होता है जबकि आपका laptop 360 डिग्री या कन्वर्टेबल है। सो नेक्स्ट है ट्रैक पैड और माउस। सो इसको ट्रैक पैड कहते हैं जो कि आपका सिमिलरली माउस की तरह काम करता है। वैसे मैं माउस और ट्रैक पैड के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा डिटेल में, बट यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें जानना इंपॉर्टेंट है अगर आप पहली बार laptop ओपन कर रहे हो तो। एंड ट्रैक पैड को यूज़ करने के लिए आपको अपने फिंगर को लेफ्ट राइट करना पड़ता है, तब जाकर आपका कर्सर मूव करता है। बट अगर आप इसे क्लिक करना चाहो तो इस केस में आपको डेडिकेटेड बटन मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता है। और अगर आपका नीचे में स्पेशल बटन्स दिया हुआ है तो लेफ्ट वाला बटन लेफ्ट क्लिक के लिए और राइट वाला बटन राइट क्लिक के लिए। बट अगर आपको अपने माउस पैड में कोई भी बटन दिखाई नहीं दे रहा है तो फिर आप नीचे लेफ्ट साइड पे क्लिक करोगे तो आपका लेफ्ट क्लिक होगा, एंड अगर राइट साइड पे क्लिक करोगे तो राइट क्लिक होगा। एंड एक और शॉर्टकट जो कि नॉर्मली हम लोग यूज करते हैं कि अगर आपको लेफ्ट क्लिक करना है तो अगर आप अपने ट्रैक पैड पे टैप करोगे तब भी वो लेफ्ट क्लिक ही होता है। सो, अगर आप laptop को पहली बार ओपन कर रहे हो तो आपका laptop पहले स्टार्टअप होगा, थोड़ा टाइम लेगा, laptop सेट होगा। एंड सेट होने के समय एक इंपॉर्टेंट चीज की अगर आपने अभी तक laptop बाई नहीं किया है या फर्स्ट टाइम ओपन कर रहे हो सो सबसे पहले एक माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पहले से बनाकर रखो, because laptop first time open होते टाइम आपको माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट डालना पड़ता है। सो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट के बारे में मैं कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन बता दूं तो सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट आप पहले से बनाकर रखना, बिकॉज कभी भी आपके laptop में अगर पहले से windows 10 इंस्टॉल है तो आपका windows 10 जो है माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट के साथ लिंक हो जाता है, ताकि अगर इन फ्यूचर आप अपने laptop को फॉर्मेट करते हो तो सेम माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट से अगर आप login करोगे तो विंडो वो फिर से आपका ओरिजिनल हो जाएगा। So that's why Microsoft account को बनाकर रखना, और ये माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट आपके laptop का मेन अकाउंट होगा। laptop पूरी तरह से इसी अकाउंट से कनेक्टेड रहता है। सो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट को laptop में रखना एक इंपॉर्टेंट चीज है। सो अगर आपके पास पहले से कोई माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट है तो आप उस अकाउंट को वहां पर डाल सकते हो, अदरवाइज आप नया माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट भी क्रिएट कर सकते हो। सो माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट को क्रिएट करने के लिए आपको माइक्रोसॉफ्ट के वेबसाइट पर जाना है। एंड वेबसाइट पे जाने के बाद यहाँ पर क्रिएट माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पर आप कुछ भी डाल सकते हो एट द रेट जीमेल, या फिर अगर आप किसी और ईमेल आईडी को यूज़ करते हो तो। सो, इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास पहले से कोई ईमेल आईडी है तो आप उसी ईमेल आईडी को एज अ माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट भी यूज़ कर सकते हो। सो, जैसे कि मैंने कुछ भी यहाँ पर लिखा at the rate Gmail dot com and अगर मैं नेक्स्ट करूंगा तो इसके बाद मैं माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट क्रिएट कर सकता हूँ इस ईमेल आईडी से। बट अगर आप अपना पहले का कोई भी ईमेल आईडी यूज़ नहीं करना चाहते हो तो माइक्रोसॉफ्ट भी आपको पहले से एक ऑप्शन देता है ईमेल आईडी का। एंड अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आप यहाँ पर एक नया ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो जिसका कि एट द रेट रहेगा Outlook dot com. So normally हम लोग at the rate Gmail dot com use करते हैं, बट अगर आप एक नया ईमेल आईडी कनेक्ट करोगे सो इस केस में आपको यहाँ पर at the rate Outlook dot com देखने को मिलेगा, या फिर आप इसे चाहो तो चेंज भी कर सकते हो at the rate Hotmail dot com पे। सो इस तरह से आप एक नया माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट को क्रिएट कर सकते हो एंड उसके बाद ऑन करते टाइम आप अपने माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट को वहां पर पुट कर दो। सो अकाउंट डालने के बाद आपका और भी कुछ प्रोसेस होगा एंड फाइनली आपको अपना पासवर्ड सेट करने का ऑप्शन दिया जाएगा। एंड इस केस में आप अपने पासवर्ड को फोर डिजिट का भी सेट कर सकते हो एंड अगर आप यहाँ पे इस चेकबॉक्स को क्लिक कर दोगे तो आप अल्फाबेटिकल और न्यूमेरिक दोनों भी मिक्स करके यूज कर सकते हो। सो, इस तरह से आपका ऑपरेटिंग सिस्टम सेटअप होगा फर्स्ट टाइम में एंड इसके बाद फिर आपका विंडो ओपन हो जाएगा एंड ओपन होने के बाद कुछ इस तरह का सीन देखने को मिलता है। सो, ये सारी चीजें थी जो कि आपको laptop ऑन होने से पहले जानने की जरूरत थी। So that's it for the first part and अगर ये पार्ट आपको बोरिंग लगा हो तो प्लीज छोड़ना मत, बिकॉज मुझे भी पता है ये पार्ट काफी बोरिंग था। सो नेक्स्ट पार्ट से मैं सिखाने वाला हूं कि laptop कैसे यूज करते हैं। तो see you guys in next video. So तब तक के लिए बाय बाय।